भगवान राम ने कवे के आँख क्यों फोड़ी थी? प्रस्निया हुथता है कि एक ही आँख क्यों दोनों क्यों नहीं? दोस्तों, रामाल का बहुत ही अद्बुत और रहस्में कथा आप देख रहे हैं भगती मन। स्रीराम चरितर मानस में तुलसी दास जी ने इस कथा का जीकर विस्तार से किया है कहा जाता है कि एक बार देवराज इंद्र के पूतर जयंत ने भगवान स्रीराम के परिछा लेने की सोची वास्तों में ओन स्रीराम के सक्ती को आंकना चाहते थे इसलिए उन्होंने कौवे कारूप धारण कर माता सीता के पैरों को अपने चोच से घायल कर दिये जब भगवान सिरीराम ने माता सीता के घायल पैरों को देखा तो उन्हें बहुत कुरोधाया सिता जी के पैरों से खुन बह रहा था भगवान राम को भाली भाती ग्यात था कि देवराज इंद्र का पुद्र जैन्त है उसका आहंकार तोड़ने के लिए भगवान सिरी राम ने अपने कोदंड नामक धनूस पर एक सरकंडे को चढ़ा कर संधान किया तब ब्याकुल होकर कवान ने सब जगा भाकता फिर रहा था ब्रह्म लोग से लेकर सीव लोग और यहां तक कि वो अपने पिता इंद्र से भी बचाने की बिंती की लेकिन किसी ने उसकी मदद नहीं की तब देवराज इंद्र ने कहा पूत्र ओ पर ब्रह्म है उनके सिवा तुम्हारी रक्षा कोई नहीं कर सकता है तुम उन्हें के सरण में जाओ वही तुम्हारा उधार करेंगे तब तब उसने भगवान सिरीराम के चर्णों में गिर पड़ा और छमाय अचना की तद पहचात भगवान सिरीराम ने उसे माप कर दिया लेकिन कोदंड पबाण का संधान हो चुका था इसलिए उसकी एक आग फुट गई उस दिन से कवे को एक आग का माना जाता है ऐसी कथा प्रचलित है दोस्तों ये कथा कैसा लगा कमिट बक्स में बताएं और पसंद आये तो लाइक करें ऐसे ही रोचक वीडियो देखने के लिए जूड़े रहें धन्यवाद